नमस्कार, welcome to your channel stock market wizards. आपके स्क्रीन के सामने जो चार्ट ओपन हुआ है ओपन है H D F C bank का। टाइम फ्रेम सिलेक्ट हुआ है वीकली। अगर आप इस स्ट्रक्चर को देखेंगे तो प्राइस देखिए लास्ट टू ईयर से के रेंज के अंदर यहाँ पे कंसोलिडेशन कर रहा था, जिस रेंज को फाइनली प्राइस यहाँ पे ब्रेकआउट किया है। लेकिन अगर वीकली टाइम फ्रेम में देखेंगे जो कि अभी तक क्लोजिंग नहीं हुआ है इस वीक का, अगर वीकली क्लोजिंग यहाँ पे जो करंट प्राइस चल रहा है one thousand seven hundred seventy, इस लेवल के ऊपर वीकली क्लोजिंग आ जाता है तो यहाँ पे ब्रेकआउट कंफर्म हो जाएगा। देखिए आज जो यहाँ पे डेली बेसिस के ऊपर रेंज को ब्रेकआउट किया है, लेकिन ब्रेकआउट करने के बाद जो प्राइस गैप अप हुआ था ना, गैप अप के बाद ऊपर सस्टेन नहीं किया है। तो यहाँ पे जिस टाइप का देखिए एक रेड कैंडल कंस्ट्रक्ट हुआ है, जब तक यहाँ पे वीकली क्लोजिंग नहीं होता तब तक हम बोल नहीं सकते कि ब्रेकआउट कंफर्मेशन है। अभी के लिए तो जिनके पास है उनको होल्ड करना चाहिए, लेकिन फ्रेश एंट्री के लिए एक बार ब्रेकआउट के बाद अगर एंट्री करना चाह रहे हैं तो और दो ट्रेडिंग डे पेंडिंग है उसको वेट कीजिएगा। अगर इस लेवल के आसपास one thousand seven hundred seventy के आसपास यहाँ पे वीकली ब्रेकआउट आ जाता है तो मल्टी ईयर का ब्रेकआउट कंफर्मेशन मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम में देखेंगे तो देखिए स्ट्रॉन्ग सेटअप शो कर रहा है, बस वीकली क्लोजिंग होने के बाद ब्रेकआउट कंफर्म हो जाएगा। लेकिन डेली टाइम फ्रेम में जिस टाइप का गैप अप होने के बाद देखिए आज सप्लाई मिला है ना, ये थोड़ा सा वीकनेस का साइन है। अगर पुल बैक करके नीचे आता है तो स्टॉक का प्राइस के लिए जो मेजर सपोर्ट बनेगा वो बनेगा वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फिफ्टी के आसपास। अगर इस लेवल के आसपास आ जाएगा यहाँ पे आप कंसीडर कर सकते हैं। जो नया लेना चाह रहे हैं, जिनके पास पुराना है उनको तो होल्ड करना चाह रहे हैं, and weekly closing near this one thousand seven hundred seventy के आसपास ब्रेकआउट कंफर्म हो जाएगा। उसके साथ जो दिग्गज ब्रोकर जेफरीज है यहाँ पे H D F C bank का टारगेट दिया है वन थाउजेंड एट हंड्रेड एटी। तो आने वाले टाइम में जेफरीज का व्यू है कि ये लेवल को टेस्ट कर सकता है एंड उसके एंड उससे ऊपर भी जा सकता है अगर एक बार ब्रेकआउट कंफर्म हो जाता है तो। तो इस स्टॉक को होल्ड कीजिएगा। अगर आपके पास है फ्रेश एंट्री करने के लिए आइदर वीकली क्लोजिंग का वेट कीजिएगा, नहीं तो पुल बैक करके अगर वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फिफ्टी के आसपास आएगा वहां पे अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं एंड हमेशा से क्वांटिटी को मैनेज कीजिएगा। मैं आशा करता हूं आप डिटेल्स एनालिसिस समझ पा रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगा वीडियो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।